और फॉर एग्जांपल मैं ये मान के चलता हूँ कि ये blue light इसके ऊपर पड़ने से इसका कलर चेंज होता है। तो ये रहा मेरा mobile, ये प्योर ब्लू कलर है, इसके ऊपर मैं ऐसा रख देता हूँ। आप देखिए इसके ऊपर मैंने ऐसा रख दिया, इसके ऊपर मैंने रख दिया। अब तक इसका कलर चेंज हो जाना चाहिए था, लेकिन आप पाएंगे कि इसका कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ है। Hello guys, welcome to everything new X. इस choti si family में मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। Friends, इस वीडियो में मैं आपको सब दूध का दूध और पानी का पानी करने वाला हूं bluecut lenses के बारे में। तो आप वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको क्लियरली सभी पता चल जाए। मैं विथ प्रूफ आपको सभी चीज़ें बताऊंगा और ये प्रूव करके बताऊंगा कि जो bluecut lenses है ये सिर्फ एक मार्केटिंग स्ट्रेटेजी है, बाकी कुछ भी नहीं। तो आप वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो बात करते हैं bluecut lenses की। तो मार्केट में हमें bluecut lenses अवेलेबल है, जैसे कि 300, 400, 1000, 2000, बहुत ही एक्सपेंसिव भी bluecut lenses मार्केट में अवेलेबल है। इन्हें बेचा जाता है computer लेंसेज कह के, gaming लेंसेज कह के आपको बेचा जाता है और साथ में आपको प्रोवाइड करते हैं वो ऐसा एक blue torch, blue torch provide करते हैं और एक ऐसा पेपर, और आपको बताते हैं कि देखिए ये blue light है और ये पेपर है और इसके ऊपर अगर आप ये blue light देखिए ये इमिट हो रहा है, पड़ रहा है, तो इसका कलर जो है ये पर्पल हो रहा है। और वही फिर उसके बाद आपको ऐसे रख के दिखाते हैं, इस लेंस के नीचे, लेंस के नीचे ऐसे रख के दिखाते हैं आपको, और उसके ऊपर ऐसा blue light को इमिट करते हैं वो और दिखाते हैं कि देखिए, देख पाएंगे आप कि इसके ऊपर कोई भी इफेक्ट नहीं हुआ। और अगर आप ऐसा ही blue light इस पेपर के ऊपर ऐसा अगर आप गिराते हो तो देखिए ये इसका कलर पर्पल हो जाता है। तो एक आपको बताया जाता है कि ये blue light की वजह से होता है, लेकिन एक्चुअली ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, आपको सरेआम झूठ बताया जाता है। ये जो आप लाइट देख पा रहे हैं ये यूवी लाइट है, और ये जो आप पेपर देख पा रहे हैं इसके ऊपर यूवी पेंट किया हुआ है, जो यूवी लाइट पड़ते ही इसका कलर ब्लू या पर्पल हो जाता है। अगर आप इसे धूप में भी रखेंगे, मैं कहूँगा 4-5 सेकंड के अंदर ही ये पूरा ब्लू हो जाएगा। ये होता है यूवी लाइट की वजह से, और आपको सिर्फ पागल बनाया जाता है इसके नीचे रख के दिखाते। अगर आप मैं अगर मैं बताऊं आपको, ये देखिए ये मेरा एक नॉर्मल यूवी वाला एक सन ग्लास है, मैं इसके नीचे ऐसा रख देता हूँ। ये देखिए पेपर अभी भी वाइट है, इसके ऊपर ऐसा रख देता हूँ और blue light को, ये जो कहते हैं blue light, एक्चुअली ये यूवी लाइट है, तो आप देख पाएंगे कि पेपर वैसे के वैसे वाइट है। क्यों? क्योंकि ये यूवी फिल्टर्ड सन ग्लासेस है। और ये भी आपको जो बताया जाता है कि ये ब्लू कट लेंस है, कंप्यूटर ग्लास है, ये एक्चुअली सिर्फ इसके ऊपर यूवी की एक फिल्म चढ़ाई हुई है, बाकी bluecut lenses नहीं है। इस स्पेक्स की अगर मैं बात करूँ तो आप देखिए मैं blue light को इमिट कर रहा हूँ और मेरे हाथ के ऊपर आप blue light देख सकते हैं। तो ये एक्चुअली पूरा रिफ्लेक्ट नहीं कर रहा है, ये पूरा ट्रांसमिट हो रहा है blue light. और रही आपको बताया जाता है कि blue light से आपकी आंखें रेड होती है, ड्राई होती है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। जो आप आपके आंखों में जो पेन होता है वो mobile या laptop की स्क्रीन, टीवी देखने से नहीं होता। ये इसलिए होता है कि आप कंटिन्यूसली एक ही जगह पे फोकस करके देख रहे हो विदाउट ब्लिंक किए, आप आंखों को ब्लिंक नहीं करते हैं, इस वजह से आपकी आंखें रेड होती है, ड्राई होती है और आपको पेन होता है। तो ये blue light की वजह से बिल्कुल भी होता नहीं है। और जितनी लाइट ये बताते हैं कि आपके एलसीडी इमिट करती है, आपका mobile, आपके laptop या और भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स आप देखते हैं, इस वजह से आपको ये दिक्कत होती है। तो मैं आपको बता के चलूँ कि ऐसा साइंटिफिकली प्रूवन है कि blue light से आपके आंखों के रेटिना और इंटरनल जो कुछ भी पार्ट्स है उसको थोड़ा भी डैमेज नहीं पहुंचता है। blue light से सिर्फ एक ही चीज़ होती है, आपको नींद नहीं आती, इंसोम्निया हो सकता है, आपको आपको कंप्लीट नींद नहीं आएगी, आपको जल्दी नींद नहीं आएगी, ये एक हो सकता है। तो इसके लिए आपको bluecut lenses लेने की ज़रूरत नहीं है। आप अपने mobile में नाइट मोड को ऑन करके आप यूज़ कर सकते हैं अपने mobile को, या फिर आप laptop एलसीडी यूज़ करते हैं तो उसके अंदर भी सॉफ्टवेयर्स आते हैं जो blue light को फिल्टर कर देते हैं, blue light कंप्लीटली ब्लॉक हो जाता है। तो आपको लेंसेज लेने की ज़रूरत नहीं है। तो इस लेंस का एक बेनिफिट ये है कि ये यूवी रेज को रोकता है और ये बहुत ही अच्छी बात है इसकी, क्योंकि रोकना भी चाहिए, क्योंकि यूवी रेज ही सब ह्यूमन आइज के लिए बहुत ही डेंजरस है, स्किन के लिए भी होती है लेकिन ह्यूमन आइज के लिए बहुत ही डेंजरस है। तो इसे अब मैं कहूँगा आप रीडिंग करते समय, mobile गेम खेलते समय या फिर computer में यूज़ करते समय मैं आपको इसे रिकमेंड नहीं करूँगा, आप कर सकते हो लेकिन कोई भी फायदा होने वाला नहीं है। सिर्फ ये आपको बताया जाता है, इसका करोड़ों का बिजनेस है। मैं बड़े-बड़े कंपनी का नाम तो नहीं लेना चाहता हूँ, लेकिन ये सिर्फ मार्केटिंग स्ट्रेटेजी और आपको दो-दो हज़ार के, तीन-तीन हज़ार के स्पेक्स मार्केट में bluecut lenses बेचे जाते हैं। computer lenses, reading lenses की अगर मैं बात करूँ तो वो सिर्फ आपको नज़दीक दिखाते हैं, तो उसे आपको यूज़ भी करना चाहिए, लेकिन इसका bluecut lenses का कोई भी सेंस बनता नहीं है इसे परचेस करना। अगर आप इसे परचेस करना चाहते हो तो एज अ स्टाइल स्टेटमेंट के लिए आप इसे परचेस यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत ही स्टाइलिश है, अच्छा दिखता है और इसका लिंक आ, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। अगर आप इसे परचेस करना चाहते हो तो परचेस कर सकते हो, लेकिन ये bluecut lenses नहीं है और मैं आपको रिकमेंड भी नहीं करता हूँ कि आपको उसकी ज़रूरत है। तो ये आपको आंखों को यूवी रेज से बचाता है। और ये अगर मैं कहूँ ये सनग्लासेस भी अगर आप यूज़ करते हो as a blue cut lenses तो ये सभी लाइट को कम कर देते हैं, सभी लाइट सोर्स को। अगर आपको चाहिए, अगर आपको रियल बेनिफिट लेना है आपको आंखों का स्ट्रेन होता है, आपका एलसीडी का ब्राइटनेस ज़्यादा है, तो आप इसे इंडोर भी यूज़ कर सकते हैं। मैं कहूँगा कि आपको पैसे खर्च करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो थैंक यू सो मच दोस्तों वीडियो देखने के लिए। ये क्लियरली मैंने आपको बता दिया कि आपको blue cut lenses लेने की ज़रूरत नहीं है। और अगर आप इस टाइप के लेंसेज लेते भी हैं तो एज आप इसे आउटडोर यूज़ कीजिए, आपको यूवी प्रोटेक्शन मिलेगा। थैंक यू सो मच दोस्तों वीडियो देखने के लिए। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके आगे इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। और अगर आपको इसी टाइप के इन्फॉर्मेटिव टेक रिलेटेड वीडियो चाहिए तो प्लीज़ रेड कलर का जो Subscribe बटन है उसे प्रेस कर देना और बाजू में इसका जो बेल का आइकन है उसे भी प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन पे सिलेक्ट कर लेना। थैंक यू सो मच दोस्तों, मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक बेल आइकॉन जरूर प्रेस कर दीजिए।